बीजेपी इस देश के केंदर में सरकार चला रही है कई राज्यों में उसकी सरकार है अमिश्या और मोदी उसके नेता माने जा रहे हैं लेकिन आपको एक बात जानकर आश्चर्ज होगा जो मेरा अन्भव है जिस तरह से मैं प्लिटकल पार्टियों की मर्जिंग देख रहा ह हूं और नेताओं का पार्टी में सामिल होना देख रहा हूं मुझे लगता है कि बीजेपी भले ही सत्ता में हो कई राज्यों में उसकी सरकार हो देश के हरजिले में उसके पार्टी दफ्तर हो देश के सबसे बड़ा पार्टी दफ्तर हो सबसे ज़्यादे बिधायक सबसे जा पाएं लेकिन जैसे उन्होंने तैय किया कि मुझे बीजेपी में जाना है बीजेपी ने स्वागत किया चुना उलड़ा दिया अभी एक प्रीता हरित हैं वो पहले इंकम टेक्स कमिशनर थी फिर अमिट कराइट भी थी कॉंग्रिस में गई फिर लोगदल में गई अभी बीजेपी में सामिल हो गई जीतना माजी दो दिन दिल्ली आएं उन्होंने अमिस्सा से मुलाकात कर ली बिहार में उपेंदर कुसवाह हो या चिराग पासवान हो या मुके सहनी हो जब चाहें बीजेपी से बात करके गटवंधन में जा सकते हैं यूपी में अनुपिरिया हारित हो इंडिविजूल या उदित राज हो या चोटे मोटे माजी जैसे दल के नेता हो जो लोग आलोचना करते हैं बीजेपी में जाने वालों को लेकर मैं कुछ सवाल छोड़े जा रहा हूं क्या ये संभव है कि आप नितिश कुमार से मिल सकते हैं जेडियू में जाना था कुछवा जी उनसे मेरी अच्छे जान पहचान है पत्रकार के तौर पर उन्होंने ललन सिंग से मेरी मुलाकात करवाई ललन सिंग को मैंने कहा कि अगर आप इंट्रिव्यू दे मुझे तो मुझे बड़ी कुशी होगी उन्होंने मना कर दिया तो मुझे कहा गया कि ने लंबा संघर्स किया हो काम किया हो क्या वो बहुजन दलो में चाहे वो हमन्सोरेन की पार्टी हो या स्टालिन की पार्टी हो जेडियू हो आरजेडी हो सपा हो बसपा हो क्या इन जो बड़ी इस्टैबलिस पार्टियां है बहुजन समाच की बहुजन लीडर्सी बाली जो पाटियां हैं क्या उसमें आप टुरंत जा सकते हैं प्रीताहारी जिस तरह से बीजेपी दिल्ली परदेश में सामिल हो गए या जिस तरह से माजी जी अमिश्टा से मिल लिये उधर से हटे इधर चले गए चिराग पास्मा जिस तरह से टच में है मुके सहनी के जिस तरह से टच में है बीजे-पी तो सवाल है कि क्या अखलेस आदब मायावती जी या फिर आपको बता दे कि नितीज कुमार या तेजस्वी आदब या हिमन सोरेन या स्टालिन जो बहुजन लीडर्शिप बाली पार्टियां है क्या वो आपके रिच में हैं क्या आपको उसके आपके काम के हिसाब से उसमें आप जा सकते हैं सत्रुगन स ना सोचिए पहले बीजेपी में थे फिर सपा में चले गए उसके बाद फिर मंतावनर जी के पाले में चले गए किर्ती आजाद बीजेपी में थे कॉंग्रिस में आए फिर मंतावनर जी के पाले में चले गए तो क्या ये जो सवन लीडर्शिप बाली पार्टियां है ये का potential देखती है अगर इन्होंने समाज में काम किया है तो ये potential देखते हैं और इनको party में सामिल करा लेते हैं वो देखते हैं कि इनसे क्या फायदा है मैं दो बाते तो clear कर दो अगर सवर्न समाज का कोई नेता किसी party में जाता है गैर सवर्नों वाली पार्टी में अगर वो भुजन लीडर्सीप वाली पार्टी में जाता है तो वो सिर्फ अपने साथ अपना परिवार का बोट भी लाता है कि ये भी मुझ पर शक है क्योंकि भारत में बोट जो है वो लोग पहले जाती देखते हैं फिर इडेलोजी देखते हैं मुस्लिम फिर धर्म क्या ओवैसी को सिडुल कास्ट के लोग बोट करेंगे जब तक गट्वनधन न हो कहेंगा रे मुसलमानों की पार्टी क्या सिडुल कास्ट के पार्टीओं को SIG बोट करता है कहते हैं अरे यह मायवती जी की पार्टी है दलितों की पार्टी है क्या बैकवर्ड क्लासिस लीडर्सी बाली पार्टी है सपा बसपा को सवर्ण बोट करते हैं कहते हैं अरे यह पिछरों की पार्टी है तो यह भारत की सच्चाई है आप हमसे नाराज हो सकते हैं माने ना मान तो सवाल है कि क्या नितीज कुमार की पार्टी में तेजस्वी आदव की पार्टी में क्या स्टालिन की पार्टी में क्या मायवती जी की पार्टी में कोई आदमी इंडिविजूल जिसने लंबा संघर्स किया हो वो जा सकता है क्या उसको वो जगब मिल सकती है क्योंकि वहाँ जो चाकरी है जो लोग फैंसला लेने वाले हैं जो मिलवाने वाले हैं क्या ये नेता रिच में नहीं है अमिस्था के दफ्तर में ऐसा नहीं है आप सोचिए माजी जी वो कितना सीट लेंगे मुश्किल से दो या तीन सीट बीजेपी क्या देगे उनको चिराग पासवान बरे नाम है मुकेश सहनी पिछली बार उनकी पार्टी का बिले हो गया था निसाद कितने है उनका बेटा सांसद है खुद विधायक है मंत्री है अनुप्रिया पटेल बरा दल है कई बार नराज भी होती है तो ये बीजेपी जो है वो उसका रिच बहुत आसान है क्या प्रिताहरित बीएस्पी में जा सकती थी जेडी उ आर जेडी में जा सकती है लोकदल ने भी उनको ठीकर नहीं दिया तो आप किसी को इसलिए अलोचना नहीं कर सकती वो किस पार्टी में जा रहा है सवाल वही है कि क्या ये तमाम जो बहुजन लीडर्सिप बाली पार्टियां है उनको अपने समाज का नेता चाहिए या नहीं चाहिए तमाम लोगों की अपनी रादनितिक महत्कांग्शा होती है जो लंबा जीवन समाज में काम करता है मैं एक पतरकार के तोर पे भी कह रहा हूं पतरकारों की भीजेपी में अच्छी रीच है सायद ही कोई यूटिूबर में बोल रहा हूं जो छोटे-छोटे में पतरकारों को जानता हूं जिसको इस देश के एक परसेंट लोग भी नहीं जानते हैं, अगर वो सबन समाज से हैं, तो उनका बीजेपी में उठना बैठना है, बीजेपी के नताओं से मिलना जुलना है, रिजी रिच है, अब ये मत कहिए कि मैं अपने लिए कह रहा हूं, मैं वसे जानकारी दे रहा मेरा वैसे भी बहुत किसी भी राजनितिक दल के निता से कोई जान पहचान नहीं है, मैंने कोशिश भी नहीं किया है, क्योंकि मैं समाज की रिपोर्टिंग कर रहा हूं, आम लोगों से मिलता हूं, आम लोगों की खबरे आप तक लाता हूं, निताओं से नो तो मेरी जान पहचान है, लेकिन मैं यह नहीं कहूंगा कि मैं इंट्रिव्यू नहीं करना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि मैं इंट्रिव्यू करूं और आपकी बातें वहां तक पहुंचाऊं, सोचल जस्टिस की बात पहुंचाऊं, बहुजन समाज कैसे सोच रहा है, उनकी बात पहु चाहूं लेकिन वहाँ रिच नहीं आप पहुच नहीं सकते हैं आप पो सालों लग जाएंगे ये पता करने वज़ा है आप देखेंगे कि ये लोग मैं जो महसूस किया हूं हो सकता है मैं गलत भी हो सकता हूं जो बहुजन समाज की लीडर सी बाली पार्टियां है वो बहुत जादा अंसेक्योर हैं और वो जो उनके आस्पास मैं नेता नहीं कह रहा हूं उनके आस्पास जो लॉबी है जिसका काम है पॉइंट मेंट देना लोगों से मिलवाना पत्रकारों से मिलवाना वो लोग बहुत अंसेक्योर होते हैं और उनको लगता है कि कोई दूसरा आएगा हमारे नेता से मिल लेगा तो हो सकता है कि मेरा इंपोर्टेंस कम हो जाए मेरी रिस से नेता बहार निकल ज जाए एक तो ये चीज़ है दूसरा सवन समाज के लोग उनके आस पास होते हैं जैसे उनके परवक्ता टेलिविजन पर सवन समाज के लोग हैं उसी तरह से उनके लवी में भी सवन समाज के लोग होते हैं और उनकी बैचारी का इडिलोजी आप समझ सकते हैं कि उनका बैचार के सोचने की परकिरिया से अपने समाज में हो रहे बदलावों से क्योंकि किसी निता के लिए आसान नहीं है कि वो रोज सब जगा जाये रोज सब से मिले ये बिल्कुल संभव नहीं है लेकिन ये जरूरी है कि उनको वैसे लोगों से मिलते रहना चाहिए जो ग्राउंड पर क से से है या किसी भी आपने लंबा काम काँ जैसे मैं चंसेहर रहार है जो सरको पर संघर्स करते हैं अपने अपने जिला में अपने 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 स्टेट में अपने इसलार में उनका बहुत मिएधार देखर हां को बढ़ा रहे हैं मेरे जैसे हजारों पत्रकार हैं मतलब हजार तो होंगे कम से कम चलिए सौ मान लीजिए जो जिनका जो बहुत अच्छा काम करें लेकिन उनकी प्लिटिकल पार्टी तक रीच नहीं है तो चलिए पत्रकारों का तो समझ में आता है लेकिन जो सोसल जिनको लगता है अब बीजे पी नभी क्या कहा है अपने सांसदों को कहा है कि हर सांसद हर गाव में जाएगा आपके इलाके में जो सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर है चाहे वो मेरे खिलाव हो या मेरे साथ हो उसकी लिश्ट जमा कराई उसका नाम लाइए इस तरह से वो 2024 क त्यारी कर रही है क्या माजी जी आराम से मिल सकते हैं खिलेश या दव मायावती जी से या तेजस्वी आदव या नितीश कुमार से स्टालिन से या हमन सोरें से ये एक बड़ी समस्या है और इसी वज़ए से BJP की तरफ लोग जाते हैं और उसके बाद हमारे आपके जैसे लोग सोचल मीडिया पर उनकी अलोचना करते हैं क्या मैं कुछ ज़्यादा बोल गया हूँ या क्या आप लोग को लगता है कि किया S.C.H.T.O.B.C. किसां जातियों की जो लीडर्सीबाली पार्टियां हैं उनके जो नेता हैं वो बहुत सोचली अनसक्योर हैं क्या वो नए है कि बाचर तक समस्या है कि वो अपनी ही राज में किसी और दूसरे नेका को नहीं देखना चाते हैं नहीं उबहने देना चाते करणा पर्टी एक राज्त कसमित है यह भी एक बड़ा मस्टा हो सकता है लेकिन सवाल है कि आप जो सरकों पर संघर्ष कर रहा है जिसकी प्रियंका गांधी के जो आसपास लोग हैं, वो सबन समाज के लोग हैं, CSTOBC का इडिलोजी सो वो सहमत नहीं है, जो खड़गे जी के आसपास हैं, उसके लोग भी, लेकिन वो कम से कम अब उनको लगता है कि अब मिलना पड़ेगा, उहां भी जाना आसान है, उहां भी आप म दूबा या निताओं के लिए भी, क्या ये बड़ी बज़ा है कि उनको ग्राउंड की रियालिटी पता नहीं होते हैं, या दूसरी बड़ी बज़ा है क्या लगता है आप लोग को, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ये लोग हंकार में हैं, मैं ये भी नहीं कहूंगा कि ये ल लगाती रही है ये एक बड़ा सवाल है क्या बज़ा है कि जादा तरे CSTOBC के और किसान जातियों के जो संघर सी लोग हैं वो BJP की तरफ चले जाते हैं क्या उनका असान है मिलना जुलना मैं अपने अनुभव से बता सकता हूं कि बहुजन लीडर्सिप बाली पार्टियों के निताओं से आपका भले जीला में स्टेट में रसूख हो उनसे मिलना असान नहीं है बहुजन पत्रकारों का मिलना असान नहीं है और साध इस वज़से ग्राउंड की हकीकत पता नहीं चलती है और ऐसे में BJP के निताओं से लोगों को मिलना बहुत जुलना असान हो जाता ह यह बात सब मैं इसलिए कह रहा हूं कि अभी पीता हर्ज सामील हूए है, माजी जी मिले है, मुकेश सनी है, चिराग पास्वान है या हो सकता है कि बहुजन लीडर्शिप बाली जो पार्टी हैं, जो बहुजन नेता हैं वो क्या अपने ही बहुजन समाज के और नेताओं के साथ नहीं मिलना जुलना चाहते हैं या इसकी बज़ा है वो चाकरी वो लॉभी जो सवर नेताओं की लॉभी है या सवर नेडवाइजर हैं वो मिलने नहीं देते हैं दोनों में से कोई एक बात तो हो सकती है या तो ये नेता मिलना नहीं चाहते हैं ताकि और कोई leadership खरा नहों या फिर जो चाकरी है वो मिलने नहीं देना चाहती है दोने में से कोई एक बात है आप लोग की क्या पर्तकिरिया है अपनी पर्तकिरिया जरूर दीजिए मैंने अबरा रिस्त की वीडियो बना डाला है लेकिन सिर्फ डर की वज़े से इमान की बात तो नहीं छोड़ी जा सकती है तो बीजेपी से गटवंधन करना, बीजेपी में सामिल होना बीजेपी के निताओं से मिल लेना असान है मुकाबले बहुजन लीडर्शिप से आप लोग अपनी पर्तक्रिया जोर दीजिए, शुक्रिया निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं झाल